तो भारत में दूसरे जो लैब्स हैं, DBT के हैं, DSP के हैं, DSIR के हैं, या फिर IIT के हैं, या प्राइवेट दूसरी कंपनियां हैं, हर सब लोग ये इस चेश्टा में लगे हुए हैं कि हमारे भारत के टेस्ट बने और वो यूज हों, तो उस चीज के लिए उनके अपने लैब की जो गुनवत्ता जांट है वो तो होती ही है, और उसके बाद जब उनके लैब की गुनवत्ता जांट के बाद उसको पूरे एक वालिडेशन टेस्ट किया जाता है, तो अगर उस वालिडेशन टेस्ट में वो सफल पाए जाते हैं, कुछ मापदंड के उपर, तो उसके बाद ही उन टेस्ट को या उन किट्स को यूज किया जाएगा जनरल यूज में.